नमस्कर दोस्तों, हार्वेस्ट एंड कुप में आपका स्वागत है। आज हम हार्वेस्ट करेंगे स्वीट पोटेटो यानी शकरकन और बनाएंगे इसके फ्रिटोस। शकरकन में इतने सारे गुण होते हैं जो हम कभी नहीं जानते थे कि ये हमारे लिए इतना लाबदायक है। तेरुगों में इसे चिलकड दुंपा और कुंखणी में कणं कहते हैं। इस तरह हमने 20 इंच टब में स्वीट पोटेटो के पीसस से इसे उगाया था। करीब 5-6 मेहने में आप शकरकन को हार्वस्ट कर सकते हो। इनमें वाइटमिन A, C, E, पोटेशियम और सॉलिबल फाइबर्स अधिक मात्रा में पाया चाता है। खास करके डाबेटेस और डाइजेशन रिलेटेड प्रॉबलम के लिए ये वेजटेबल साजिस्टेड है। इनमें स्थित अंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज हमारे शरीर में बाक्टिरियल और फंगल इंफेक्शिन्स को रोकने में मदद करता है। चाहे वो लंग रिलेटेड हो, निमोनिया या यूरिनेरी ट्राप्ट इंफेक्शिन्स और शरीर को हिंदी रखने में मदद करता है। इन में मौजुद अन्तोसियानिन, नामक, कॉंपोनेंट, ब्रेन के फंक्शनिंग यानि रिस्टलिस्नेस, अंग्जाइटी, नीद अच्छे से ना आना जैसे सारी चीजों को ठीक करने में मदद करता है। चलिए देखते हैं रिस्पी को। पर भाट जाए औम से आना जैसे से तो तो में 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 मुझा है। हम इस hace प्रहार, किस्ठार हम आने पाला है… स्बर्दयरियस को को पिणिवन स Waterhouse झाल झाल झाल